नमस्कार फ्रेंड, YouTube channel में आपका स्वागत है। मैं हूं Indrabhushan Kumar. जैसे कि आपको इस वीडियो के थंबनेल में देखकर पता चल गए होंगे कि आज का वीडियो किस टॉपिक पे होने वाले हैं। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि आप लोग aadhar center कैसे ओपन करेंगे। अगर आप लोग एक aadhar center ओपन करना चाहते हैं और आधार का हर एक सर्विस का लाभ आप लोग अपने कस्टमर को देना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस वीडियो में हम कंप्लीट जानकारी देंगे कि आपको aadhar center ओपन करने में कितना रुपया चार्ज देना होगा। उसके बाद आपको जो aadhar center ओपन करेंगे इसमें आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लाना चाहिए, वो कौन सा लीगल कंपनी है जिसके द्वारा आप लोग aadhar center ओपन कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम लोग चलते हैं गूगल पे, ठीक है। तो आप लोग कोई भी ब्राउजर ओपन कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे गूगल क्रोम ओपन कर लिया और गूगल पे आपको सर्च करना है I P S, ठीक है। उसके बाद I N D I India dot co dot in ऐसा आपको लिखना है, ठीक है। जो कि ऑफिशियल वेबसाइट है, इस पर आपको यहाँ पे जो है क्लिक कर देना है। जैसे आप लोग इस पर क्लिक करोगे तो I P S E service का जो भी ऑफिशियल वेबसाइट है वो आपके सामने ओपन होकर आ जाएंगे और आपको कुछ इस तरह का यहाँ पे इसका डैशबोर्ड देखने को मिलेंगे। अगर इसमें थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करोगे तो आपको यहाँ पे ई गवर्नेंस का नीड का है, उस ई गवर्नमेंट सर्विस सारा कुछ आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। और इसमें आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को भी मिल जाते हैं। अगर आप लोग यहाँ पे देखोगे तो आपको पेन सर्विस का भी सुविधा देखने को मिल जाता है। आप लोग यहाँ पे पेन का सर्विस भी आप लोग यहाँ पे ले सकते हो। उसके बाद अगर आप लोग थोड़ा सा आगे इसको बढ़ाएंगे तो आपको यहाँ पे G S T return file भी आप लोग यहाँ पे ले सकते हो। इसका भी I D आपको यहाँ पे मिल जाता है सुविधा का, ठीक है, जी एस टी सुविधा का। ई गवर्नेंस का आपको यहाँ पे सर्विस मिल जाते हैं। बहुत सारे सर्विस है जो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। और अगर आप लोग यहाँ पे देखोगे तो आपको यहाँ पे आधार इनरोलमेंट का भी सर्विस देखने को मिलता है। इंक्वायरी now पे क्लिक करोगे तो आप आधार के बारे में पूरी तरह से देख सकते हो, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं कि इसका जो इन्वेस्टमेंट होगा, यहाँ पे जो हम aadhar center लेंगे इसमें हमको कितना रुपया कॉस्ट पड़ जाएंगे। अगर आप लोग यहाँ पे बात करेंगे तो सिंपली आपको जो है बहुत सारे ऑप्शन ऊपर में देखने को मिलते हैं। सबसे पहले अगर आप लोग देखोगे तो होम का ऑप्शन मिल जाएंगे, उसके बाद ई गवर्नेंस का ऑप्शन मिल जाएंगे, उसके बाद प्रोजेक्ट का ऑप्शन मिल जाएंगे, अपकमिंग प्रोजेक्ट का मिल जाएंगे, आपको यहाँ पे पार्टनर भी था उसका मिल जाएंगे, पार्टनर लॉगिन का मिल जाएंगे, आपको यहाँ पे अबाउट अस का मिल जाएंगे, कॉन्टैक्ट अस का मिल जाएंगे, उसके बाद हमारा केंद्र लोकेटर का ऑप्शन मिल जाएंगे, इन्वेस्टमेंट कैलकुलेटर का ऑप्शन मिल जाएंगे। तो आपको सबसे पहले इन्वेस्टमेंट कैलकुलेटर पे क्लिक करना है। चलिए हम यहाँ पे क्लिक कर लेते हैं और देख लेते हैं हम जो aadhar center ओपन करेंगे इसमें हमको कितना रुपया चार्ज लगेंगे और हमको यहाँ पे कौन कौन सा डिवाइस रहना अनिवार्य है। जब तक हमारे पास डिवाइस नहीं रहेंगे तब तक हम अपना aadhar center ओपन नहीं, नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे कैलकुलेट करेंगे, उसके बाद हम बताएंगे कि आपको aadhar center कैसे लेना है। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो में कोई भी स्टेप मिस नहीं कीजिएगा। अगर आप लोग किसी भी तरह का कोई स्टेप मिस करते हैं तो आप aadhar center ओपन नहीं कर पाओगे, क्योंकि इस वीडियो में हम कंप्लीट जानकारी देंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे इन्वेस्टमेंट कैलकुलेटर पर क्लिक कर लेते हैं। इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो इसमें जितने भी सर्विस होंगे वो हमारे सामने कुछ इस तरह का ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। तो इसमें बहुत सारे सर्विस है, आप लोग इसका लाभ उठा सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे जो है आधार का ऑप्शन मिल जाएंगे। तो सिंपली आपको यहाँ पे क्लिक करना होता है। इस पर क्लिक करने से पहले आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल रहा है यहाँ पे स्टेट सेलेक्ट करने के लिए, ठीक है। तो आप जिस भी स्टेट से वो स्टेट सेलेक्ट कर लेंगे, क्योंकि हर एक स्टेट में अलग अलग चार्ज हो सकता है, ठीक है। जैसे हम यहाँ पे असम से है तो हम असम पे क्लिक कर लिए हैं। असम पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो असम का यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे देख रहे होंगे आधार सुविधा है, उसके बाद है आधार यहाँ पे सुविधा, दो कंपनी आधार सेवा प्रोवाइड करती है, ठीक है।
एक है I D B I से, एक यूको बैंक से, ठीक है। उसके बाद हम जैसे बिहार से, तो हम बिहार पे जैसे क्लिक करेंगे तो हमको यहाँ पे आधार का ऑप्शन मिल जाएंगे। तो सिंपली हमको यहाँ पे क्लिक करना है। इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो हमारे सामने कुछ इस तरह का यहाँ पे इंटरफेस देखने को मिल जाएंगे। और यहाँ पे जो भी सर्विस है, ठीक है, जैसे आप आप लोग यहाँ पे देख रहे होंगे सर्विस है, उसके बाद यहाँ पे सिलेक्ट सर्विस है, ठीक है। तो आपको यहाँ पे जितने भी सर्विस होंगे वो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, इसमें कौन कौन सा सर्विस है, ठीक है। अब जान लेते हैं कि इसमें हमको डॉक्यूमेंट्स क्या क्या रहना चाहिए। थोड़ा सा हम जूम कर लेंगे तो आपको पूरी तरह से दिखाई देने लगेंगे, ठीक है। जूम करने के बाद अगर आप लोग यहाँ पे देखोगे तो आपको यहाँ पे फिंगरप्रिंट स्कैनर का ऑप्शन मिल जाएंगे। आपके पास एक फिंगरप्रिंट स्कैनर होना चाहिए, जैसे कि सभी उंगली का फिंगरप्रिंट स्कैन करता है वो स्कैनर आपके पास होना चाहिए, जिसका चार्ज होगा यहाँ पे देख रहे होंगे उनतीस हज़ार रुपया, ठीक है। उसके बाद अगर आप लोग यहाँ पे टैक्स जोड़ दोगे तो पाँच हज़ार दो सौ बीस रुपया आ जाएंगे और टोटल जो प्राइस होगा वो चौंतीस हज़ार दो सौ बीस का आएगा अगर आप लोग यहाँ पे फिंगरप्रिंट स्लैब स्कैनर लेते हैं तो, ठीक है। उसके बाद है G S M net dongle. Dongle अगर लेते हैं तो नौ सौ बावन रुपया का आएगा और जी एस टी एक सौ इकहत्तर रुपया लगेगा और टोटल ग्यारह सौ तेईस रुपया का आ जाएगा ये, ठीक है। उसके बाद आयरिस डिवाइस है, जैसे आंख स्कैन करने वाला मशीन है, अगर आप लोग यहाँ पे लेते हैं तो सत्ताईस हज़ार छः सौ चार रुपया लगेगा इसका आ, मशीन का चार्ज। उसके बाद जी एस टी जोड़ के टोटल जो है बत्तीस हज़ार पाँच सौ तिहत्तर रुपया लगेंगे, ठीक है। जैसे हमारा केंद्र का साइन बोर्ड लेते हैं तो आपको छप्पन सौ उन्नीस रुपया लगेंगे। उसके बाद वेब कैमरा लेते हैं तो आपको तैंतीस सौ इकहत्तर रुपया लगेंगे। जैसे आपको यहाँ पे पोर्टल सब्सक्रिप्शन चार्ज है तो जो कि आपको बिल्कुल फ्री रहेगा, कोई भी चार्ज नहीं देना होगा। यहाँ पे जी पी एस डिवाइस, ये आपको इकतालीस सौ अठारह रुपया पड़ेंगे। उसके बाद लैपटॉप का इतना रुपया पड़ेंगे उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपया। उसके बाद मल्टीपल स्कैनर प्रिंटर वगैरह का आपको यहाँ पे छः हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपया पड़ जाएंगे। और डिपॉजिट रिफंड जो है चौदह हज़ार पाँच सौ रुपया पहले लगेंगे, ठीक है। उसके बाद जो कि यू I D को जाता है, यहाँ पे साफ साफ बता रहा है, ठीक है। अगर आप लोग यहाँ पे टोटल देखेंगे तो आपको यहाँ पे एक लाख बाईस हज़ार पाँच सौ बाईस रुपया देखने को मिल जाएंगे। ये टोटल कॉस्ट है, ठीक है। aadhar center ओपन करने में इतना रुपया आपको चार्ज लगते हैं टोटल कॉस्ट, ठीक है। अब जान लेते हैं जैसे आपके पास फिंगरप्रिंट डिवाइस है तो इस पर आपको अनटिक कर देना है, ठीक है। जैसे आपके पास नेट डोंगल है तो सिंपली आपको इस पर अनटिक कर देना है। आयरिस स्कैनर है तो इस पर अनटिक कर देना है। हमारा सेवा केंद्र का साइन बोर्ड है तो इस पर टिक अनटिक कर देना है, मतलब अनटिक कर रहे हैं तो ये पैसा हमको नहीं लगेंगे, ये रेड हो चुका है। वेब कैमरा है तो इस पर अनटिक कर देना है। जी पी एस डिवाइस है तो इस पर अनटिक कर देना है। लैपटॉप आपके पास है तो इस पर अनटिक कर देना है। उसके बाद अगर मल्टी फंक्शन प्रिंटर है तो आपको यहाँ पर अनटिक कर देना है। और आपको जो टोटल कॉस्ट पड़ेंगे वो चौदह हज़ार पाँच सौ, जिसे आप लोग अनटिक नहीं कर सकते। मतलब जब आप aadhar center ओपन करेंगे तो चौदह हज़ार पाँच सौ तो देना ही होगा, जो कि यू I D को जाते हैं, ठीक है। इतना रुपया तो आपको देना ही होगा, ठीक है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे जो है aadhar center जो मिलता है ये सी एस सी के रिलेटेड मिलते हैं। जैसे हम आपको एग्जाम्पल के तौर पे बता देते हैं, जैसे अगर आप लोग के पास सी एस सी I D होगा तो आपको मालूम ही होगा कि सी एस सी में यू सी एल के द्वारा हमको आधार का काम मिलता है, ठीक है। तो यू सी एल के लिए आपको सबसे पहले यहाँ पे सी एस सी I D लेना होता है। उसी तरह से आपको यहाँ पे एक जो है आपको इसका I D लेना पड़ेगा जो कि पैंतालीस सौ का के आसपास का आएगा, ठीक है। तो इसका I D लेना पड़ेगा। I D लेने के बाद जैसे यू सी एल में आपको आधार का काम मिलता है उसी तरह से आपको यहाँ पे काम मिलेगा, ठीक है। तो सबसे पहले तो मैं आपको क्लियर कर दूं, अगर आप लोग aadhar center लेते हैं तो जब तक आपको आधार का I D password नहीं प्रोवाइड हो जाए तब तक आप कहीं पर भी पेमेंट नहीं करें, ठीक है। तो सबसे पहले तो ये बात को आपको ध्यान में रखना ही होगा, ठीक है।
तो यहाँ पे चौदह हज़ार पाँच सौ रुपया आपको इस कंपनी के द्वारा अगर aadhar center लेते हैं तो इतना रुपया आपको खर्च लग जाएंगे। जैसे सी एस सी में यू सी एल में काम मिलता है उसी तरह से यहाँ पे I P S E service में आप लोग aadhar center ओपन कर सकते हैं। अब जान लेते हैं कि aadhar center हमको ओपन कैसे करना है। ओपन करने के लिए सिंपली आपको होम पे आ जाना। तो जैसे आप लोग होम पे आओगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। आपको यहाँ पे बैनर वगैरह देखने को मिल रहे हैं। तो सिंपली बैनर को आगे कर देना। आगे करने के बाद आपको यहाँ पे आधार का जो एक बैनर है इस पर आपको टिक करना है इंक्वायरी नो पे। इस पर जैसे ही क्लिक करोगे तो आपको सामने कुछ इस तरह का ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। सिंपली आपको इस पर क्लिक करके आप लोग इसे हिंदी में रीड कर लोगे। अगर आप लोग चाहोगे तो आप लोग यहाँ पे हिंदी में रीड कर सकते हो। उसके बाद इंक्वायरी डिटेल्स पे आपको क्लिक करना है। आपको यहाँ पे जो है टोटल नाम भरना है, ठीक है। सबसे पहले तो मैं क्लियर कर दूँ, आप कहीं पर भी कोई पेमेंट नहीं करें जब तक आपका आईडी क्लियर नहीं हो जाए, ठीक है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे नाम भरना होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे मोबाइल नंबर, कॉन्टैक्ट नंबर, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे रेफरेंस कोड अगर है तो भरेंगे या इसे नहीं भरेंगे, ठीक है। उसके बाद सिलेक्ट इंटरेस्ट रोल है तो सिंपली आपको यहाँ पे टिक करना है। इस पर टिक करोगे तो आप जो भी इंटरेस्ट लेना चाहते हैं, जैसे आप यहाँ पे एलिजिबल कॉन्सुलेट है, एस सी ओ सर्विस centre है, जो भी आप है वो आप लोग यहाँ पे भर देंगे। जैसे आप लोग बिजनेस एसोसिएटिस है तो सिंपली आप लोग यहाँ पे क्लिक कर दोगे। उसके बाद आप लोग यहाँ पे सिलेक्ट स्टेट, जो भी स्टेट्स है वो स्टेट सेलेक्ट करेंगे, डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करेंगे, कैप्चा कोड भरेंगे, सबमिट कर देंगे। आपका इंक्वायरी यहाँ पे ले लिया जाएगा आधार रिलेटेड, ठीक है। जैसे आप लोग aadhar center लेंगे तो आप लोग यहाँ पे डायरेक्ट रिक्वेस्ट लगा सकते हैं। वैसे नहीं तो कॉन्टैक्ट अस पे क्लिक करोगे, कॉन्टैक्ट अस पे क्लिक करने के बाद इसमें जो भी कॉन्टैक्ट करने का ऑप्शन मिलेंगे वो कॉन्टैक्ट आप लोग यहाँ पे इंक्वायरी दे सकते हो। तो कुछ इस तरह से आप लोग यहाँ पे aadhar center ओपन कर सकते हैं I P S E service के द्वारा, ठीक है। तो आपको क्लियर मालूम हो गया होगा कि जैसे सी एस सी में हमको aadhar center यू सी एल के द्वारा मिलता है, सबसे पहले आपको सी एस सी I D लेना पड़ता है। उसी तरह आपको I P S E service में आ, आपको I P S के द्वारा aadhar center मिलेंगे, लेकिन उससे पहले इसका आपको रिटेलर I D लेना होगा जो कि पैंतालीस सौ के आसपास आएगा। हालांकि आप लोग यहाँ पे कॉन्टैक्ट अस पे क्लिक करके आपको कंप्लीट जानकारी दे दिया जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले तो अगर आप लोग aadhar center ओपन करना चाहते हैं तो आप लोग पूरी तरह से वेरीफाई हो जाए और आपको जब लगे कि नहीं मेरा आधार का काम हो रहा है, आपका आईडी password आ जाए, आपका वर्क करने लगे, तभी आप कहीं पर भी पेमेंट करें, अन्यथा कोई भी कहीं पर पेमेंट नहीं।